प्रिश्प संख्या एक सो सरसट शिला पर चली शिला हुई चूर गिरी पर चली तो गिरी में पड़ी दरार वचन सौरब अक्क महादेवी जन्म बारहुई सदी करनाटक के उड़ुतरी गाउं जिला शिव मोगा प्रमुख रचनाए इतिहास में वीर शैव आंदोलन से जुड़े कवियों रचनाकारों की एक लंबी सूची है अक्क महादेवी इस आंदोलन से जुड़ी एक महत्वपून कवियतरी थी चन्न मलिकारजुन देव यानि शिव इनके आराध्य थे बसवन्ना और अल्लामा प्रभू इनकी समकालीन कन्नर संतकवी थे कन्नर भाशा में अक्क शब्द का अर्थ बहिन होता है अक्क महादेवी अपूर्व सुन्दरी थी एक बार वहां का स्थानिय राजा इनका अद्भूत अलोकिक सौंदर्य देखकर मुग्ध हो गया तथा इनसे विवाह हेतू इनके परिवार पर दबाव डाला अक्क महादेवी ने विवाह के लिए राजा के सामने तीन शर्तें रखी विवाह के बाद राजा ने उन शर्तों का पालन नहीं किया इसलिए महादेवी ने उसी क्षण वस्त्राभूशन तथा राज परिवार को छोड़ दिया पर यह त्याग स्त्री केवल शरीर नहीं है इसके गहरे बोध के साथ महावीर आदी महापुरूशों के सम्मक्ष खड़े होने का प्रयास था इस द्रिष्टी से देखें तो मीरा की पंक्ती तन की आस कबहूना की नी ज्यों रणमाही सूरो अक्क पर पूर्णतह चरितार्थ होती है प्रिष्ट संख्या 170 अक्क के कारण शयव आंदोलन से बड़ी संख्या में स्त्रियां जिनमें अधिकांश निचले तबगों से थी जुणी और अपने संघर्ष और यातना को कविता के रूप में अभिव्यक्ति दी इसी प्रकार अक्क महादेवी की कविता पूरे भारतिय साहित्ते में इस क्रांतिकारी चेतना का पहला स्तरजनात्मक दस्तावेज है और संपूर्ण स्त्रिवादी आंदोलन के लिए एक अज्यस्र प्रेड़ना स्रोत भी यहां इनके दो वचन लिये गए हैं दोनों वचनों का अंग्रेजी से अनुवाद केदारनात सिहने किया है प्रथम कविता या वचन में इंद्रियों पर नियंत्रण का संदेश दिया गया है यह उपदेशात्मक ना होकर प्रेम भरा मनुहार है दूसरा वचन एक भक्त का ईश्वर के प्रती पूर्ण समर्पण है चन्न मली कारजुन की अनन्य भक्त अक्क महादेवी उनकी अनुकमपा के लिए हर भावतिक वस्तु से अपनी जोली खाली रखना चाहती है वे ऐसी निस्प्रिह स्थिती की कामना करती हैं जिससे उनका स्व या अहंकार पूरी तरह से नश्ट हो जाए